So hello guys, last video में हम लोगों ने देखा था स्विच केस स्टेटमेंट और ब्रेक स्टेटमेंट। आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं continue statement को और goto statement को, यानी कि हम लोग इन स्टेटमेंट का यूज़ हम लोग कहाँ पे कर सकते हैं। तो चलिए मैं आप लोग को सबसे पहले मैं इसके काम को समझाता हूँ कि कैसे ये काम करता है, इसकी ज़रूरत हम हम लोगों को कहाँ होती है। तो गाइस सब चलिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं continue statement को कि ये कैसे काम करता है। तो गाइस जैसा कि आप लोग हम लोग सब जानते हैं कि हम लोग अपने प्रोग्राम के अकॉर्डिंग हम लोग अपने प्रोग्राम में लूप्स को यूज़ करते हैं। तो बहुत सारे केस में क्या होता है कि मान लीजिए लूप जैसे काम करता है कि आप लोग लूप चल रहा है, उसके दौरान अगर हम लोगों को फिर से गो बैक होना है लूप के स्टार्टिंग पॉइंट पे, यानी कि इनिशियल पॉइंट से फिर से ज़ीरो से लूप को स्टार्ट करना है, तो उस केस में हम लोग कंटिन्यू का इस्तेमाल करते हैं। जो लिखने का कंटिन्यू का जो मैंने फ्लो चार्ट बनाया है कुछ इस टाइप से होता है। तो चलिए इस इसको हम लोग समझते हैं कि ये कैसे काम करता है। तो सबसे पहले आप लोग टॉप पे टॉप टू बॉटम हम लोग पढ़ेंगे तो टॉप पे आप लोग देख सकते हैं लूप बॉडी स्टार्ट यहाँ आप लिखा हुआ है। अब उसके नीचे एरो दिया हुआ है। अब हम लोग एक स्टेप नीचे बढ़ेंगे तो इस कंडीशन में हम लोग ऊपर में लूप चल रहा था, अब नीचे हम लोग कंडीशन लगा सकते हैं। अब कंडीशन कुछ भी हो सकता है, condition to continue next iteration. अब इसमें कंडीशन जो है हमारा चेक करेगा, या तो ट्रू होगा या तो फॉल्स होगा। अगर फॉल्स होगा कंडीशन तो हमारा जो लूप है कंटिन्यूअस रन होता रहेगा, यानी कि लूप में वो रन होता रहेगा स्टेटमेंट को। अगर कंडीशन जो हमने लगाया है अगर वो ट्रू हो गया तो इस केस में जो हमारा जो continue statement क्या करेगा, स्टार्टिंग ऑफ द लूप में हम लोगों को फिर से हमारे स्टेटमेंट को भेज देगा, यानी कि लूप को फिर से स्टार्ट कर देगा। तो ये था लूप के काम करने का कुछ तरीका। अब हम लोग चलिए लूप के सिंटैक्स को समझते हैं, सॉरी कंटिन्यू के सिंटैक्स को समझते हैं कि कैसे ये काम करता है प्रोग्रामिंग में। तो गाइस जैसा कि आप लोग यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं डिस्प्ले पर कि मैंने एक प्रोग्राम बनाया। इस प्रोग्राम में मैंने क्या किया है, एक फॉर लूप का इस्तेमाल किया है। अब इस फॉर लूप में क्या होगा कि मैंने ज़ीरो वन से लेकर टेन तक मैंने यहाँ काउंट करना शुरू किया है। ये जो फॉर लूप है वन से टेन तक काउंट करेगा। अब इसके अंदर हम लोग चलते हैं कि हम लोग देखते हैं यहाँ कि हमने कंटिन्यू का यूज़ कैसे किया है इसमें। तो इसके अंदर मैंने एक दिया है कर्ली ब्रैकेट। अब इसके अंदर मैंने कंडीशन लगाया है, यहाँ आप लोग देख सकते हैं। इफ़ इफ़ स्टेटमेंट का यूज़ किया मैंने, if I equal to equal to six, अगर आई सिक्स के बराबर हो जाएगा तो ये जो है हमारा continue statement को रन कर देगा, यानी कि continue statement क्या करेगा कि फिर से हमारे जो आई वैल्यू है वन से स्टार्ट कर देगा, यानी कि लूप जो हमारा फिर से वन से स्टार्ट हो जाएगा। और अगर जब तक कि आई पाँच तक रहेगा तो यहाँ हमारा जो एल्स आप देख सकते हैं else serial dot print line print, यानी कि सीरियल मॉनिटर पे जो हमारा जो लूप का वैल्यू है ज़ीरो से लेकर फाइव तक प्रिंट हो जाएगा। लेकिन जैसे ही यहाँ इसमें सिक्स प्रिंट होगा, सिक्स प्रिंट होने के बदले यहाँ लूप जो है हमारा कंटिन्यू कर देगा, फिर से वन से स्टार्ट हो जाएगा। तो ये था फ्रेंड्स continue statement. अब चलिए हम लोग चलते हैं goto statement के ऊपर कि goto statement कैसे काम करता है। सो गाइज़, आज मैं आप लोगों को कुछ एक बात बताने जा रहा हूँ जो कि हमारे चैनल, चैनल से रिलेटेड है, यूट्यूब चैनल से। इसमें क्या होता है कि बहुत सारे व्यूअर्स आते हैं और मेरे वीडियोस में जाते हैं। अब जब आप लोग जब स्क्रॉल करेंगे तो इसमें अलग-अलग टॉपिक्स पे वीडियो अपलोड की हुई है, लेकिन इसमें बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आता है कि इसमें कौन सी वीडियो उनके लायक है, उनके काम की है। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप लोग स्क्रॉल करके आप लोग फिर से आप लोग प्लेलिस्ट पे जाएं, वहाँ आप लोग प्लेलिस्ट को एक्सेस कर लें। आप लोगों को वहाँ से ज़्यादा आसानी होगा वीडियो को, मेरे चैनल को समझना कि मेरे चैनल पे कौन-कौन सी वीडियो अपलोड होती रहती है। जैसे मैं अपलोड करता हूँ, और अभी मैंने स्टार्ट किया है Arduino programming की, Arduino प्रोजेक्ट के ऊपर वीडियो। उससे पहले मैं भी मैं अपलोड करता था, बीच में भी मैंने अपलोड किया है कि इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस को कैसे चेक करते हैं, कंपोनेंट को कैसे चेक करते हैं। तो आप किस मोटिव से मेरे चैनल पे आए हैं और क्या इरादा लेकर आए हैं आप मेरे चैनल पे, उसी उसके लिए मैं आपके लिए बताने बता देना चाहता हूँ कि आप मेरे प्लेलिस्ट को फॉलो कर लें, आपको ज़्यादा आसानी होगा मेरे चैनल को समझने में। आप किस काम के लिए आए हैं आपको वो मिलेगा। तो गाइज़ अब चलिए हम लोग चलते हैं goto statement के ऊपर कि goto statement कैसे काम करता है। सो गाइज़ continue statement में क्या होता था कि अगर मान लीजिए मैंने कोई लूप बनाया है और अगर उसके बीच में मैंने कंडीशन लगाकर continue statement लगाया तो वो continue statement हमारे लूप को जो है फिर से इनिशियल स्टेज से रन कराने लगता है, वो टॉप ऑफ द लूप कर देता है। इन केस अगर मान लीजिए हम लोगों को प्रोग्राम बहुत लंबा लिख रहे हैं या बहुत छोटा भी लिख रहे हैं, उसमें हम लोगों को अगर मान लीजिए बहुत सारा स्टेटमेंट हो, उसमें हम लोगों को डिज़ायर्ड स्टेटमेंट पे जाना है, मान लीजिए स्टेटमेंट वन आप लोग यहाँ देख सकते हैं, स्टार्ट प्रोग्राम स्टार्ट हुआ, स्टेटमेंट वन है, स्टेटमेंट टू, स्टेटमेंट थ्री। अब इसमें हम लोग एक काम करते हैं अपने कोड में कि लेवल लगा देते हैं, लेवल वन एग्जांपल मान लीजिए level one, level two, level three हर स्टेटमेंट के ऊपर। अब इसमें क्या होगा कि मान लीजिए हमारा स्टेटमेंट वन रन हुआ, अब उसके बाद हम लोग चाहेंगे कि स्टेटमेंट वन जैसे रन हो जाए हमारा जो प्रोग्राम जो है एग्जीक्यूट करने लगे स्टेटमेंट थ्री को। तो इस केस में हम लोग goto statement का यूज़ करते हैं। goto statement क्या करेगा कि goto statement हम लोग लिखेंगे goto, उसके बाद फिर लेवल थ्री लगा देंगे। तो इस केस में क्या होगा कि हमारा जो प्रोग्राम है स्टेटमेंट वन को रन करने के बाद डायरेक्ट जंप कर जाएगा ये स्टेटमेंट थ्री पर। इसको ऐसे भी हम लोग कह सकते हैं goto statement को कि ये जंप करने के लिए प्रोग्राम में लगाया जाता है, इसको यूज़ किया जाता है। तो आइए हम लोग इसको देखते हैं आप हमारे कोड में कि इसको कैसे हम लोग इम्प्लीमेंट करते हैं।
सो गाइस चलिए अब मैंने यहाँ प्रोग्राम बना लिया है goto statement को समझने के लिए। इस प्रोग्राम में मैंने क्या किया है कि एक इंटीजर वेरिएबल बनाया है जिसमें मैंने असाइन किया है सेवन को, यानी कि एक इंटीजर वेरिएबल है उसमें मैंने सेवन को असाइन कर दिया है। अब उसके नीचे हम लोग आते हैं, करली ब्रैकेट के अंदर मैंने लिखा है। सो गाइज़ यहाँ मैंने एक कंडीशन लगाया। अब इस कंडीशन में क्या होगा कि वो जो मैंने ऊपर इंटीजर वेरिएबल बनाया है नम, उसको चेक करेगा ये इवन है या ऑड है। तो इसमें मैंने लिखा है इफ़ नम मॉड्यूलस टू, उसके बाद फिर equal to equal to zero, अगर ये ज़ीरो हो जाएगा तो अब इसमें हम लोग चलिए हम लोग समझते हैं। सबसे पहले मैंने दो लेवल लगाया है इसमें, एक इवन लेवल है एक ऑड लेवल है। तो सबसे पहले हम लोग इवन लेवल को समझते हैं। लेवल लगाने का आसान तरी, आसान तरीका नहीं है, ये सिंटैक्स ही है लेवल लगाने का। कोई भी लेवल आप लिख सकते हैं इसमें। उसके बाद फिर आप लोगों को यहाँ कोलोन लगाना है, भूल कर भी सेमी कोलोन नहीं लगाना, इसमें प्रोग्राम में कंपाइलर एरर आ सकता है। तो यहाँ मैंने इवन लिखा है, उसके बाद फिर कोलोन लगाया। अब इसमें मैंने क्या किया, serial dot print number is odd. इसमें क्या होगा कि सीरियल मॉनिटर पे हमारा जो प्रोग्राम है नंबर इज़ ऑड प्रिंट करेगा इवन में। आ, एक मिनट, मैंने यहाँ गलती कर दिया है, number is even, number is odd. हाँ अब चलिए, अब सही है। तो इवन में क्या करेगा कि नंबर इज़ इवन प्रिंट करेगा, ऑड वाले लेवल में क्या करेगा कि नंबर इज़ ऑड प्रिंट करेगा। अब चलिए हम लोग फिर से हम लोग हम लोग अपने प्रोग्राम को समझते हैं। तो यहाँ मैंने एक वेरिएबल डिफाइन किया है जो कि नंबर सेवन को असाइन कर, कर रहा है। अब इसमें मैंने कंडीशन लगाया है if number modulus two equal to equal to zero, अगर ये ज़ीरो हो जाएगा मॉड्यूलस ऑपरेटर से ऑपरेट करने के बाद, तो हम लोग इसमें लगा सकते हैं, इसमें लगाया मैंने गो टू इवन, तो ये चला जाएगा यहाँ से, इसको रन कर देगा इवन वाले को। तो हमारा जो सीरियल मॉनिटर पे जो है ये नंबर इज़ इवन प्रिंट हो जाएगा। अब नेक्स्ट है एल्स, अगर ये जो हमारा प्रोग्राम में मैंने यहाँ यहाँ लगाया है कंडीशन, तो इसमें अगर कंडीशन जो है ज़ीरो नहीं प्रिंट होके कुछ भी हो सकता है वन टू, तो अगर ज़ीरो नहीं प्रिंट हुआ, ज़ीरो नहीं हुआ इसमें रिज़ल्ट इसका, तो इस केस में क्या होगा कि यहाँ जो है हमारा जो प्रोग्राम जंप कर जाएगा गो टू ऑड वाले पे। तो इसमें जो सीरियल मॉनिटर पे जो है प्रिंट हो जाएगा नंबर इज़ ऑड. तो गाइज़ ये था goto statement जो हम लोग अपने प्रोग्राम में बहुत कम यूज़ करते हैं। बहुत सारे प्रोग्रामर्स कहते हैं कि इस इसका यूज़ नहीं है हमारे प्रोग्राम में, लेकिन कहीं कहीं पे इसका यूज़ हो जाता है। तो गाइज़ ये था कि मैंने एक एग्जांपल दिया है छोटा सा बहुत सारे लोग बोलेंगे कि हम लोग डायरेक्ट भी वहाँ पर लिख सकते थे दूसरे ऑपरेटर का इस्तेमाल करके। तो गाइज़ मैंने, मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि यहाँ मैं आप लोगों को समझाने के लिए एक छोटा सा एग्जांपल दिया है मैंने, तो इसलिए मैंने ये प्रोग्राम बनाया है। अब हम लोग आगे समझेंगे, जब हम लोग प्रोग्राम बनाएंगे ट्यूटोरियल में तो उसमें और अच्छे से समझेंगे कि हर एक स्टेटमेंट का मतलब क्या होता है, मैं उसमें और अच्छे से समझाऊंगा। तो गाइज़ आज के लिए इतना ही, आ, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।